हेई गाईज वेलकम टू चैनल एक्जाम गुरू जी उमीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे और आप जिस किसी भी एक्जाम की प्रेपेशन कर रहे हैं वो भी अच्छी चले होगी तो guys हम discuss करने वाले हैं आज अपने phrasal of the day में हमारा phrasal है get ahead जिसका मतलब होता है किसी भी काम में आगे होना ठीक तो इसका meaning अगर इंग्लिश में समझे हैं तो to advance and be successful at something और एक picture के थूरू इसको समझते हैं जैसे कि यह बंदा सबसे आगे है और इसने जो red line है वो cross कर लिए to make progress in your work and become successful ठीक है अगर बात करें हम इसकी synonyms की तो synonyms जो होगा वोगा advance and progress ठीक और इसको हम usage अगर देखें यानि कि इसको sentence में किस तरीके से यूज करना है तो I would love to get ahead in my career and the second one is most people work hard in order to get ahead in life यानि कि बहुत सारे लोग जो भी हैं वो बहुत मेहनत करते हैं और किसलिए करत हैं हो कि life में आगे रहें तो आज के लिए तना ही thank you very much